Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए 6 जनवरी के जितने भी Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे वो सभी लेकर आए हूँ। हर एक क्वेश्चन को मैंने यहाँ पर डिटेल में डिस्कस किया है, तो आप लोग क्वेश्चंस की डिटेल ज़रूर देखें, क्योंकि डिटेल से आप लोगों के Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके के भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस की वैक्सीन के वैक्सीनेशन के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस की वैक्सीन के वैक्सीनेशन के लिए कोविन ऐप को लॉन्च किया है। डिटेल में जान लेते हैं यहाँ पर। तो इस ऐप की मदद से वैक्सीन डिलीवरी की रियल टाइम मॉनिटरी में मदद मिलेगी और ऐप के जरिए सरकार वैक्सीनेशन हो चुके लोगों का डेटा सुरक्षित रख पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने खिलाड़ियों को रेल से किराए में मिलने वाली छूट को बंद कर दिया है? तो यहाँ पर बात हुई है रेल के किराए में मिलने वाली छूट, तो जाहिर सी बात है रेल मंत्रालय ही बंद करेगा। डिटेल में बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो देश के खिलाड़ियों को रेलवे में सेकंड क्लास स्लीपर के लिए 75%, प्रथम श्रेणी के लिए 50% और एसी थ्री के लिए 50 और एसी टू के लिए 25% की राशि की छूट दी जाती थी, लेकिन अब इसे बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने हाल ही में किस महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बेड़ा तैनात किया है? तो चीन देश ने हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बेड़ा तैनात किया है। डिटेल में बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये एक समुद्री ग्लाइडर एक प्रकार से अंडर वाटर व्हीकल है। इसे दिसंबर 2019 के मध्य में लॉन्च किया गया था और अब इसे हिंद महासागर के अंदर ड्रोन तैनात किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के गायक गैरी मार्सडन का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो इनका 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। डिटेल में बात कर लेते हैं। तो इन्हें लिवरपूल फुटबॉल क्लब के anthem you will never walk alone के लिए जाना जाता है। वे गायक होने के साथ-साथ गीतकार भी थे और उनका गाना don't let the sun catch you crying America में बड़ा हिट हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने चक्रवात प्रभावित किस देश को हाल ही में राहत सामग्री भेजी है? तो अपने देश भारत ने फिजी देश को, ये जो फिजी देश है वह चक्रवात से प्रभावित हो गया था, इसीलिए अपने देश भारत ने इस देश को राहत सामग्री भेजी है। डिटेल में बात कर लेते हैं तो फिजी को आधिकारिक रूप से फिजी द्वीप समूह गणराज्य के नाम से भी जाना जाता है और यह देश श्रेणी माइनस फाइव उष्णकटिबंधीय चक्रवात यासा से प्रभावित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच जनवरी को किस देश में राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है? तो पाँच जनवरी को अमेरिका देश में राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। डिटेल में बात कर लेते हैं तो अमेरिका का राष्ट्रीय पक्षी बाल्ड ईगल है और बाल्ड ईगल को सन 1982 में अमेरिका का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। और ईगल बाज की एक प्रजाति होती है जिसके सर पर बहुत कम पंख होते हैं, इसीलिए इसे ईगल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की शुरुआत किस राज्य में की जाएगी? तो इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की शुरुआत गोवा राज्य में की जाएगी। डिटेल में बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो इसमें थॉमस विंटरवर्क की फिल्म अंडरग्राउंड का भारतीय प्रीमियम होगा और गोवा में 16 से 24 जनवरी के दौरान इक्यावनवें आईफी का आयोजन किया जाएगा। और आईफी की फुल फॉर्म है International Film Festival of India. Next question है, नई जीवन शांति योजना को किसने शुरू किया है? तो नई जीवन शांति योजना को एलआईसी ने लॉन्च किया है। इसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं। तो नई जीवन शांति योजना के तहत पेंशन की सुविधा को उपलब्ध कराया जाएगा और इस पॉलिसी में निवेश कर कोई भी व्यक्ति जीवन भर अपने लिए मासिक पेंशन की व्यवस्था कर सकता है और यह एक सिंगल प्रीमियम प्लान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, भारतीय रेलवे ने दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन लाइफलाइन एक्सप्रेस बनाकर इतिहास रच दिया है। वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? तो वर्तमान में जो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं वो है सुनीत कुमार। और ये क्वेश्चन आज ही, सॉरी कल यानी कि 5 जनवरी को आरआरबी एनटीपीसी में आ चुका है।
इसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं। तो इस हॉस्पिटल ट्रेन को द लाइफलाइन एक्सप्रेस नाम दिया गया है और इस हॉस्पिटल ट्रेन को विशेष रूप से दूर दराज और दुर्गम इलाकों में चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराने के लिए शुरू किया गया है और यह सुविधा मरीजों के लिए बिल्कुल फ्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keep sharp build a better brain at any age पुस्तक लॉन्च हुई है। यह पुस्तक किसने लिखी है? तो यह पुस्तक संजय गुप्ता के द्वारा लिखी गई है। यहाँ पर हम लोगों का वीडियो फिनिश होता है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। और जैसे अगर कोई भी एग्ज़ाम होता है तो उसके ऑथेंटिक क्वेश्चंस का एनालिसिस भी करवाती हूँ। Thanks for watching the video.